सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएँ लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
वेलकम फ्रेंड्स, सुस्वागतम दोस्तों। क्या आपके चेहरे पर बार बार acne पिंपल हो जाते हैं, कील मुहासे हो जाते हैं या स्किन से जुड़ी हुई अलग अलग प्रकार की समस्या हो जाती है? तो आप बिल्कुल सही वीडियो पर आए हैं, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम एक ऐसी दवा के बारे में जानेंगे जो इन प्रकार की समस्याओं को ठीक करने के लिए काफ़ी फायदेमंद है। यह दवा काफ़ी पुरानी दवा तथा विश्वसनीय दवा है। इसका नाम है safi syrup, जिसे हमदर्द कंपनी द्वारा बनाया जाता है। यह एक यूनानी MEDICINE है जिसमें लगभग 28 प्रकार की अलग अलग हर्ब्स औषधियाँ मिले गई है, जिनको आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। इनमें से कुछ प्रमुख औषधियाँ हैं जैसे कि नीम, किरायता, सीना, तुलसी। इसमें जो नीम है यह blood purifier की तरह कार्य करता है और स्किन से जुड़ी हुई सभी प्रकार की बीमारियों को ठीक करने में मदद करता है। जो किरायता है ये स्किन के टॉक्सिन को दूर करने का कार्य करता है। सीना पेट की कॉन्स्टिपेशन को दूर करता है, कब्ज को हटाता है। साथ ही जो तुलसी है ये ब्लड के सर्कुलेशन को अच्छा करता है, साथ ही स्किन में ग्लो लाने का कार्य करता है। इस तरह से मुख्य मुख्य औषधियाँ कार्य करती है। यह जो safi syrup है दो अलग अलग packaging में अवेलेबल है, जिसमें सौ, दो सौ एम एल की पैकिंग तथा पाँच सौ एम एल की पैकिंग है। और इसकी जो प्राइस है इसकी packaging के अकॉर्डिंग अलग अलग है। जो दो सौ एम एल की पैकिंग है ये आपको लगभग सौ रुपये की एम आर पी मिल जाती है। और जो पाँच सौ एम एल की पैकिंग है ये काफ़ी सस्ती आपको पड़ती है, जो दो सौ बीस रुपये में ही आपको मिल जाती है। यदि आप इस सिरप को लंबे समय तक ले रहे हैं तो आप अगर पाँच सौ एम एल की पैकिंग लें तो आपको सस्ती पड़ेगी। अब अगर इस सिरप के यूजेस की बात करें, किन किन स्थितियों में इसको लिया जाता है, तो जैसा कि अब तक हमने जान लिया कि ये blood purifier है, ब्लड को साफ करने का कार्य करता है। इस कारण से स्किन से जुड़ी हुई अलग-अलग समस्याओं को ठीक करने में सक्षम है। सबसे प्रमुख समस्या जिसको ये ठीक करती है वह है acne पिंपल, जिसे हम कील मुहासे कहते हैं। यदि किसी व्यक्ति को, चाहे वो पुरुष हो या महिला हो, acne पिंपल बार बार हो रहे हैं, MEDICINE लेने के बाद भी ठीक नहीं हो रहे हैं और हो जा रहे हैं तो वापस से आ जाते हैं, तो उस समय अगर यह सिरप ली जाए तो उनके acne पिंपल हमेशा के लिए दूर हो जाएंगे, क्योंकि ब्लड को प्योरीफाई करके ये acne पिंपल को ठीक करता है। साथ ही जब acne साफ हो जाते हैं उसके बाद में acne के निशान रह जाते हैं, acne के स्कार रह जाते हैं, उसको ठीक करने के लिए भी ये काफ़ी फ़ायदेमंद है। इसके अलावा कोई व्यक्ति है जिसकी स्किन में ग्लो नहीं है तो स्किन को ग्लो करने के लिए फ़ायदेमंद रहता है। इसमें सीना है तो पेट में कॉन्स्टिपेशन भी नहीं रहने देता। साथ ही यह सिरप व्यक्ति में इनडाइजेशन की समस्या को दूर करता है, जिससे कि व्यक्ति का खाना अच्छी तरह से डाइजेस्ट हो जाता है। और यदि कोई व्यक्ति है जिसको बार-बार स्किन की रिलेटेड प्रॉब्लम हो रही है, जैसे स्किन पे खुजली चलना, रेडनेस होना, हाइव्स या ब्लिस्टर हो जाना, तो इस समस्या को भी यह सिरप दूर करती है, क्योंकि blood purifier medicine है। तो इस तरह से सभी इसकी यूज़ लिए जाते हैं। अब कौन-कौन व्यक्ति इसका यूज़ ले सकता है, कितनी मात्रा में इसका प्रयोग लेना चाहिए, तो इस सिरप का प्रयोग सभी उम्र के व्यक्ति कर सकते हैं, चाहे वो बच्चा हो, वयस्क हो या ओल्ड एज पेशेंट हो। और जैसा हमने जाना था, दोनों जेंडर मेल तथा फीमेल भी इसका प्रयोग कर सकते हैं। कितनी मात्रा में लेना होता है, तो एडल्ट में यह सिरप 10 एम एल दिन में एक बार लेने की सलाह दी जाती है। इसे सवेरे नाश्ते के पहले लेना होता है। इसको लेने के लिए इसकी 10 एम एल क्वांटिटी आधे गिलास गुनगुने पानी में मिला के लेनी होती है। और यदि आप सुबह लेना भूल गए हैं तो दोपहर में लंच के टाइम पहले या रात के खाने के पहले आधे घंटे पहले आपको ये सिरप लेनी होती है। किसी किसी व्यक्ति को ज़्यादा समस्या होती है तो 10 एम एल सुबह तथा 10 एम एल शाम को लेने की भी सलाह दी जाती है। इस सिरप को जो बच्चा ले सकता है उसकी उम्र कम से कम 14 साल होनी चाहिए और इस उम्र के बच्चे में यह सिरप 5 एम एल दिन में एक बार लेने की सलाह दी जाती है। बच्चों में भी यह सिरप सवेरे नाश्ते के पहले ली जाती है। और इसके ड्यूरेशन की अगर बात की जाए तो इसको कम से कम आपको 20 दिन के लिए लेना होता है और ज़्यादा आवश्यकता हो तो इसे लंबे समय तक भी ले सकते हैं। यह दवा एक ओटीसी प्रोडक्ट है, मतलब ओवर द काउंटर प्रोडक्ट है। इस पर डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन की आवश्यकता नहीं, बिना डॉक्टर के पर्ची भी आप इसको ले सकते हैं। अब वीडियो क्लास में अगर इस दवा के साइड इफेक्ट को जाने, क्या क्या इसके साइड इफेक्ट होते हैं, तो वैसे तो हर्बल मेडिसिन है, किसी प्रकार के साइड इफेक्ट नहीं होते, फिर भी इसमें अलग अलग अट्ठाईस प्रकार की मेडिसिन मिली हुई है। हो सकता है उनमें से कोई कंटेंट हो जिससे व्यक्ति एलर्जिक हो तो किसी प्रकार के साइड इफेक्ट कर सकते हैं। कॉमनली जो साइड इफेक्ट देख, देखने के लिए मिलते हैं उसमें नोजिया, वोमिटिंग हो सकता है। वैसे यह समस्या तो होगी क्यों पीने में थोड़ी सी कड़वी है, तो अगर आप पहली बार पी रहे हैं तो आपको इसकी स्मेल में या इसको पीने पर जो टेस्ट आ रहा है इससे थोड़ा नोजिया वोमिटिंग लगे, इससे घबराने की बात नहीं, लेकिन लगातार नोजिया वोमिटिंग रहे तो वह साइड इफेक्ट हो सकता है। इसके अलावा पेट में मरोड़ आना, गैस बनना, हल्का सिर दर्द होना, यह कुछ समस्या साइड इफेक्ट रूप में हो सकती है। यदि ये इसके अलावा कोई दूसरी समस्या हो तो तुरंत ही सिरप को लेना बंद करें और अपने नज़दीकी अस्पताल में लें और फ्यूचर में सिरप का प्रयोग आप नहीं करें। तो दोस्तों ये पूरी जानकारी थी हमदर्द की safi syrup के बारे में, जिसके प्रयोग blood purifier के रूप में लिया जाता है। तो दोस्तों यह जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जोर से बताएं। वीडियो को यहीं खत्म करता हूँ, मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें और मस्त रहें।